हेलो दोस्तों, jyotiraditya scindia की मां madhavi raje scindia को अंतिम विदाई देने के लिए लाखों की तादाद में लोगों की भीड़ उमड़ी है। वही दोस्तों उनके अंतिम संस्कार के लिए दो क्विंटल चंदन और दो क्विंटल आम की लकडी मंगाई गई हैं। वहीं दोस्तों इस अंतिम संस्कार में तमाम बड़े-बड़े नेता मौजूद रहे हैं, यहां तक कि कई बड़े-बड़े राजघराने के लोग और बॉलीवुड एक्टर भी मौजूद रहे हैं। और उनका उनका अंतिम संस्कार राजसी परंपरा के अनुसार कटोरा ताल के सामने स्थित सिंधिया घराने की छतरी में किया जा रहा है। दोस्तों आपको बता दें, राजमाता madhavi raje scindia करीब तीन महीने से दिल्ली ए आई I am S में भर्ती थी। वे कुछ दिनों से वेंटिलेटर पर थीं। उन्हें निमोनिया और सेप्सिस नामक बीमारी थी। उन्होंने नौ बजे के लगभग अंतिम सांस ली। वे करीब सत्तर साल की थीं। अंतिम समय में उनके पास उनका पूरा परिवार था। राजमाता माधवी राजे के निधन से ग्वालियर सहित पूरे देश में शोक की लहर है। साथ ही के सिंधिया परिवार के लोग और सिंधिया समर्थक शोक में डूबे हुए हैं। दोस्तों वहीं आज ग्वालियर में कई वीवीआईपी और वीआईपी के साथ राजघरानों के सदस्य आ रहे हैं। इनमें कई दिग्गज नेता तो कई मुख्यमंत्री भी शामिल हैं। यही कारण है कि इनकी सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए ग्वालियर में आज चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात रहेगी। दोस्तों आप लोगों को बता दें कि नेपाल के शाही परिवार में जन्मी प्रिंसेस किरण राजलक्ष्मी के दादा शमशेर बहादुर सिंह नेपाल के प्रधानमंत्री भी रहे। ग्वालियर के सिंधिया परिवार की बहू बनकर प्रिंसेस किरण राजलक्ष्मी madhavi raje scindia हो गई। उनकी शादी ग्वालियर के महाराज पूर्व केंद्रीय मंत्री माधव राव सिंधिया के साथ आठ मई उन्नीस सौ अड़सठ को दिल्ली में हुई थी। दोस्तों आप किस शहर से यह खबर देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।